आज बाबा दी अव्यक्त मुल्ली 15 अगस्त 2021 दी बाबा ने क्या होली कीमे मनाईये ते सदा काल्दा परिवर्तन कीमे होवेगा बाबा ने क्या होली कीमे मनाईये ते सदा काल्दा परिवर्तन कीमे होवेगा आज सार्यां दे भाग्ये विधाता बाप आव दे होली हंसा ते ज्ञान रतना दी होली मनानाई है अज सार्यां दे पाग्ये विधाता बाप आव दे होली हंसा नाल ज्ञान रतना दी होली मनान आये है मनाना अर्थात मिलना बाप दादा हर इक बोत सनेही सहज योगी सदा बाप दे कामविच सहयोगी सदा पावन वृतिनाल सदा पावन द्रिष्टी ते स्रिष्टी नू परिवर्तन करन वाले सारे होली बच्च्यानू देख सदा खुश हुन देने पावन ता अज कल्दे गाए होए महात्मावी बन देने लेकिन तुसी स्रेष्ट आत्मावा हाईस्ट होली बन दे हो पर बाबा कहन दे पर तुसी जडे स्रेष्ट आत्मावा है गिया स्वपन अर्थात संकलप मात्तर सपने विच्वी एप वितरता वृतीनू दृष्टीनू पावन स्थितीतों निच्चे नई ला सकदी हर संकलप अर्थात समृती पावन होंदे कारण वृतीते दृष्टी खुद ही पावन हो जान्दी है एहे होली दा तोहार अज पावन आत्मावा दे पावन बनन दी विदी दा यादगार है पावन आत्मावा दे पावन बनन दी विदी दा यादगार है क्योंकि तुसी सारे नंबर वार पावन आत्मावा बाप दी याद दी लगन दी अगनी द्वारा सदा दे लई ऐ पवित्तरता नू जला दिन दे हो ऐसले पहले जलान दी होली मनाने हां फिर रंगान दी होली ते फिर मंगल मिलन मना दे हां ता जलाना अर्थात नाम नेशान खतम करना वैसे कि सदा अगर नाम नेशान खतम करना हुंदा है ता की कर दे याँ जला दिन दे हां ऐसले रावन नो भी मारंतो बाद जलांदे हाँ एहे तुसी आत्मामा दा यादगार है कि ऐ पवितरता नू जला दिता अर्थात पावन होली बन गए बाप दादा सदा सुनांदे है कि ब्राम्न दी होली मनाना अर्थात पवितर बनना ता आपदी आपनू चेक करो कि पवित्तरता नू सिरफ मारया है जा जलाया है मरन वाले फेर वी जिन्दा हो जन्देने किते ना किते सां रुक्या रह जन्दा है लेकिन जलाना अर्थात नाम निशान खतम करना कित्थो तक पोंचे हुँ आपदी आपनू चेक करना पवे भाबा केंदे वी आपदी आपनू की करना पवे खुद ही वेखना पवे कि सपने विच्वी अप वित्तरता दा लुक्या होया सां फिर तो जीवितता नहीं हो जान्दा एसलाई केंदे ने स्रेष्ट पावन आत्मा की सवपन विच्वी संकलप ते सवपन वी परिवर्तन हो जान्दे ने आज बाप दादा आज वतन विच बाप दादा बच्चेयां दे हर वेले संकलप द्वारा लिखित द्वारा बाप नाल कित्ते होये वाय दे देख रहाई सी चाहे स्थिती विच महा रथी चाहे सेवा विच महा रथी दोन्ना ने हर वेले बोथ चंगे-चंगे वाय दे कित्ते होये ने आज बाबा केंदे कि आज बाप दादा महा रथी ते पुर्शार थी दोन्ना दे वाय दे आनू देख रहे सी कि हुने हुने नजीक दे वाइदे बोथ कित्ते है ता की वेख्या कि वाइदे नाल फाइदा भी हुन्दाने क्योंकि द्रिडता दा फुल अटेंशन रहने विजो आप वाइदा कर देयां ता वाइदे विच की हुन्दा है फाइदा भी हुन्दा है क्योंकि वाइदा करना अर्थात आवदे आप नाल इक परतिग्या करने ता आवदे उत्ते अटेंशन रहन्दा है बार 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 वाइदे दी समरिती रैन नाल समर्थी अंदी है जदो आपा बार बार आवदे वाइदे नू याद कर देयां, ता अंदर की उन्दी है, शक्ती उन्दी है, जिस कारण थोड़ा बोत परिवर्तन हो जान्दा है, लेकिन बीज दब्या होया रहन्दा है, जदो कोई वेले वा समस्या आजान्दी है, ता समस्या वा कारण दा पानी मिलन नाल, दब्या होया बीज, फिर तो पत्ते कड़ना शुरू कर दिन्दा है, सदा दे लई खतम नहीं हुन्दा, बाप दादा देख रहे सी, कि जलान्दी होली किन्ना ने मनाई है, जदो बीजनू जलाया जान्दा है, ता जलया होया बीज कदे फाल ने दिन्दा, वायिदे ता सार्याने कित्ते हैगे है, कि असी बित्तीनू बित्ती करांगे, मना कि जो हो गया, सो अनू हो गया कमांगे, चाहे ता आवदे प्रती, चाहे धुज्यादे प्रती सार्यानू समाप्त करके बदलांगे सार्याने हुने हुने वाइदे कित्ते है न? रूरे हान विच सार्याने वाइदे कित्ते है न? हर इकदा रिकोड बाप दादा दे कोल है बहुत चंगे चंगे वाइदे करदेने कोई गीत द्वारा ते कोई कविता द्वारा ते कोई चितरां द्वारा बाप दादा देख रहे सी, जिनना चांदियां उनना परिवर्तन क्यों नहीं हुँंदा कारण की हैगा क्यों नहीं सदा दे वास्ते समाप्त हो जान्दा ता की वेख्या आप दे प्रती जद दुज्यां दे प्रती जदो संकलब कर दे हां कि एहे कमजोरी फिर आन नहीं दमांगे जद दुज्यां दे प्रती सोच दे हां कि जिस किसी वी आतमा नाल हिसाब किताब होगा ता उन्हें दे संकलब बोल्भ करम दे संसकार जो दो टकरांदे है ता उस दा परिवर्थन करांगे लेकिन समय दे फिर क्यों रपीट हो जाना है उस दा कारण है सोच दे हो कि अग्ये तो उस आत्मा दे संसकार नुँ जान दे होए, खुद नुँ सेफ रखांगे, ते उस आत्मा दे प्रती शुब पावना, शुब कामना करांगे, लेकिन जदो दूसरे दी कमजोरी देख देयां, सुन देयां, फिर ग्रैन करन दी आदत नैचरल ते सदा काल्दी हो गई है, ए आदत नहीं रखांगे, ए तो बहुत चंगा, लेकिन उदे स्थान ते फिर की देखांगे, उस आत्मा दे गुणा नुँ ग्रैन करांगे, एहे बार-बार अटेंशन विच नहीं रख दे, माबा केंदे वाईदे ता बोट कार्दी है, दुझियां दे प्रती, आप दे प्रती शुप आवना शुप कामना रखांगे, दुझियां दे अफगुण नहीं देखांगे, उन्हादे गुणा नु देखांगे, लेकिन फिर की हुंदा है की बार-बार अटेंशन विच न नेचरल अटेंशन वीच नहीं रहन दियां जीवे कोई खाली था हुंदा है ता उस दे अच्छे रूपतों अगर उनु यूज नहीं कर दे ता उत्थे खाली था उत्थे किचड़ा जा मच्छरादी खुद ही पैदा हो जान देने क्योंकि वायू मंडल वीच मिट्टी तूल मच्छरादी किन्ने है ओहो फिर थोड़ा जा पानी मिला नाल वद जान देने क्योंकि जंगा परी ने क्योंकि बाबा कहन दे ओ जंगा नू तुसी परिया नी ना खाली चड़ता ता ऐस करके थोड़े समय बाद कियो जान दा उत्थे मक्ही मच्छर जानवर पैदा हो जान देने ता जो भी आत्मामा दे संपरक वीच आन दे हों ता पहले नेचरोल परिवर्तन किता होया कि स्रेश्ट संकलप सवरूप आवदी याद वीच लियाना है क्योंकि नौलजफूल ता होई गए हों कि सार्यां दे गुन करतवे संसकार सेवा सभाव परिवर्तन दे शुब संसकार वा स्थान सदा परपूर होवेगा ता अशुद्धनु स्वते ही खतम करदांगे अच्छा मिठे मिठे सिकी लदे बच्चयां प्रती मातपिता बाप दादा याद प्यार ते गुड मॉर्नी रोहानी बाप दी रोहानी बच्चयां प्रती याद प्यार गुड मॉर्नी रोहानी बच्चयां दी रोहानी बाप दादा जेनू याद प्यार गुड मॉर्नी न सारियां आत्मामा उत्ते आवदा पर भाव पान वाले मास्टर ज्यान सूर्य भव आवदी अलोकिक रोहान नी वृत्ती द्वारा सारियां आत्मामा उत्ते आवदा पर भाव पोन वाले मास्टर ज्यान सूर्य भव जी में कोई अकर्षित करन वाली चीज आस पास वाले अनू आपदी तरफ खिच लेंदी है ता ओ आपदी आस पास वाले अनू आपदी तरफ खिच लेंदी है सार्या दा अटेंशन जांदा है ओवे जदों तो हड़ी वृत्ती अलोकिक रुहानियत वाली होगी ता ओदा पर भाव अनेक आत्मा उत्ते आपपे ही पोगा अलोकिक वृत्ती अर्थात न्यारे ते प्यारे रेंदी स्थिती स्वते ही अनेक आत्मावानू आपदी तरफ खिच लेंदी है सलोगन है सदा स्वे मांदी सीट उत्ते स्थित रहो ता सरव शक्तियां तो हड़ा ओडर मन दियां रहन गियां सदा स्वे मांदी सीट उत्ते स्थित रहो ता सरव शक्तियां तो हड़ा ओडर मन दियां रहन गियां अच्छा, ओम शान्ति